Dot com. So guys, सभी को मालूम है कि air airport authority of India ने एटीसी की वैकेंसी डिक्लेयर हुई है, डिक्लेयर की हुई है और 496 टोटल वैकेंसीज हैं और एक बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटीज है सभी कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है, जो इंजीनियरिंग और डिप्लोमा वाले हैं एटीसी में जॉब पाने का। तो अभी ऑलरेडी AAI ने कॉमन कैडरे का एग्जाम कंडक्ट किया हुआ था और कॉमन कैडरे के बाद अब आपकी जो नई वैकेंसी डिक्लेयर की गई है वो कौन सी आपकी एटीसी वैकेंसी है दोस्तों, ठीक है। तो आज के सेशन में आप सभी को मालूम है कि एटीसी में जो आपके टोटल 10 जीए के क्वेश्चन आते हैं उसमें एक या दो क्वेश्चन, एटलीस्ट दो क्वेश्चन आपके एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया से जुड़े हुए आते हैं, जिसमें आपके सिविल एविएशन जो भी लास्ट आपके अपडेट हैं, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने आपका याद रखिएगा एक लास्ट वन ईयर का वीडियो आ, आपको प्रोवाइड किया हुआ है। तो जितने भी आपके मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन और एयरपोर्ट से जुड़े हुए लास्ट वन ईयर के अपडेट है, ऑलरेडी उसको जाकर के चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और ऑलरेडी मैंने दो वीडियो इससे पहले कॉमन कैडरे में आपको कराए हुए थे, वो एटीसी में भी बेनिफिशियल है, उनको भी जरूर देखिएगा। आप लोगों का बहुत ज्यादा प्यार मिला उन वीडियोज को, अराउंड वो वीडियो चालीस हजार और पचास हजार से ऊपर पहुंच चुके हैं अभी तक व्यूज में, ठीक है। तो दोस्तों बिल्कुल टेंशन मतलब फ्री रहना है और ये जो आपके वीडियोज है ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं। तो आज के सेशन में हमारे जो भी 28 राज्य हैं, इन 28 राज्यों में जो भी आपके इंटरनेशनल इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है और डोमेस्टिक एयरपोर्ट है, उन सभी को हम लोग पढ़ने जाएंगे और जो क्वेश्चन आपके ऑलरेडी आते हैं उसी तरीके से क्वेश्चन मैं आपको कवर कराने जाऊंगा, ठीक है। तो जितने भी लोग जुड़ चुके हैं सेशन को एक बार लाइक करके इसकी अटेंडेंस जरूर मार्क कर दीजिएगा और हो सके तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। पीडीएफ मिलेगी बिल्कुल मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर, टेलीग्राम ग्रुप का नाम है at the rate Shiv sir Testbook. तो ये जो वैकेंसी है दोस्तों इसके लिए हमारे एक विक्ट्री बैच है जो स्टार्ट हो चुका है और विक्ट्री बैच आपका ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से शुरू हुआ था। तो अगर अभी तक किसी कैंडिडेट ने इसके लिए एनरोल नहीं किया है तो सभी से रिक्वेस्ट है कि जी हाँ दोस्तों इस कोर्स के लिए जरूर एनरोल कर लीजिएगा। और कूपन कोड जो आपने लगाना है that is याद रखिएगा S H I V K T. और याद रखिएगा ये इस समय एक बेहतरीन टाइम है क्योंकि अभी हाल ही में जो चल रही है वो है वर्ल्ड कप, सॉरी उम्मीद का वर्ल्ड कप, ठीक है, यानी कि रणनीति का महासंग्राम। तो ये जो सेल है इसमें आपका 90% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है, साथ में आपको फ्री पास प्रो दिया जाएगा। तो जो नाइन मंथ का सब्सक्रिप्शन है दोस्तों, ठीक है, ये सबसे लोएस्ट प्राइस में चल रहा है, that is two thousand seven hundred twenty nine रुपए। तो यूज करिए इस कूपन कोड को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कोर्स की लिंक मिल जाएगी, वहां से एनरोल कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों, ठीक है। और क्वेश्चन में जाने से पहले मैं चाहता हूं आपके कि जितने हमारे एयरपोर्ट्स, ठीक है, जितने भी हमारे एयरपोर्ट्स हैं, इन सभी एयरपोर्ट्स को मैं आपको क्या करूं कि एक मैप में दिखाने का प्रयास करूं, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारे भारत के इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, पहले उनको देखने का प्रयास करिएगा। मैं चाहता हूं कि इसको थोड़ा सा मैं जूम कर दूं तो I hope कि आप ज्यादा बेहतर देख पाएंगे, ठीक है। आप देखिए मैं सिर्फ स्टेट कवर करूंगा, यूनियन टेरिटरी नहीं कवर करूंगा। जो आठ यूनियन टेरिटरीज हैं उनके एयरपोर्ट में बाद में लेकर के आऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो पंजाब में आपका अमृतसर एयरपोर्ट, ठीक है, याद रखिएगा।
और दूसरा चंडीगढ़ एयरपोर्ट जिसका नाम बदल करके अभी हाल ही में कर दिया गया है, कौन सा? भगत सिंह, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, ठीक है। यूपी में इस समय सबसे सर्वाधिक आपके एयरपोर्ट हैं, आप सभी को मालूम होगा, नहीं मालूम है तो होना चाहिए। कौशाम्बी है, चौधरी चरण सिंह है, लाल बहादुर शास्त्री है, जेवर एयरपोर्ट है, ठीक है। तो आपने ये यूपी में पढ़े होंगे दोस्तों, ठीक है। आ, तो लखनऊ, वाराणसी हो गया दोस्तों। नई दिल्ली में तो इंदिरा गांधी है आपका, ठीक है। और राजस्थान में हम लोग जयपुर के बारे में पढ़ते हैं। और गुजरात में आपका कौन सा है दोस्तों? अहमदाबाद, ठीक है। सरदार हम लोग एयरपोर्ट की बात करते हैं वल्लभ भाई पटेल। मुंबई में आपको छत्रपति शिवाजी महाराज मिल मिल जाएगा। नागपुर में आपका बाबा साहब अंबेडकर मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। और कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट केरला में मिल जाएगा, जो विश्व का पहला एयरपोर्ट है जो सोलर एनर्जी पर ऑपरेटेड है दोस्तों, ठीक है। तिरुवनंतपुरम हो गया, तिरुचिरापल्ली हो गया, चेन्नई हो गया, बेंगलुरु हो गया दोस्तों। हैदराबाद राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपके कहां पर लोकेटेड है? हैदराबाद में लोकेटेड है, ठीक है। उड़ीसा में आपको बीजू पटनायक मिल जाएगा। कोलकाता में आपको सुभाष चंद्र जो बोस है दोस्तों, ठीक है, वो एयरपोर्ट मिल जाएगा। और गोपीनाथ बारदोली जो आपको मिल जाएगा वो कहां पर मिल जाएगा? आसाम में दोस्तों, ठीक है। तो ये सभी आपके इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट हैं जो ऑलरेडी मैंने यहाँ पर आपको कवर कराई, ठीक है। और अगर आप इसको और भी डिटेल में कवर करना चाहते हैं तो भारत के पांच सबसे बड़े एयरपोर्ट जरूर पढ़ के जाएगा, ठीक है। जो भारत के सबसे पांच बिजीएस्ट एयरपोर्ट हैं वो है आपका इंदिरा गांधी। तो इंदिरा गांधी तो याद रखिएगा विश्व के सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट में भी आता है दोस्तों, है ना, दिल्ली में लोकेटेड है दोस्तों, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका कौन सा? वेस्ट बंगाल का नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट दोस्तों, याद रखिएगा ये है आपका, ठीक है। फिर आता है, सॉरी मतलब पहली पोजीशन में आपका इंदिरा गांधी दिल्ली वाला, फिर आपका आता है छत्रपति शिवाजी महाराज जो मुंबई महाराष्ट्र में है। तीसरी नंबर पे आता है दोस्तों बेंगलुरु का केम्पेगौड़ा, याद रखिएगा जो तीसरा सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट है भारत में। चौथा है आपका चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट तमिलनाडु वाला। पांचवा है याद रखिएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। तो ये भारत के पांच सबसे बिजीएस्ट एयरपोर्ट हैं, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, मैं ये जो करा रहा हूं इससे उबिएगा मत, क्योंकि सारे क्वेश्चंस आपके इसी पर ही बेस्ड है। तो अगर आपने ये सेक्शन अच्छे से पढ़ लिया ना तो सब कुछ आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए जरा, स्टेट वाइज जितने भी आपके एयरपोर्ट हैं ये सब मैंने मैप में दिए हुए हैं। और मैं हमेशा बोलता हूं कि जब भी आप इस तरह के टॉपिक को पढ़ने जाए ना तो मैप का इस्तेमाल बहुत जरूरी है दोस्तों, ठीक है। तो अब चलिए मैप के इस्तेमाल से मैं आपको कराता हूं और इसके बाद क्वेश्चन किस तरीके से बनेंगे तो मैं इसको कराऊंगा। मैंने अभी आपको बोला है कि मैं आपको यूटी कवर कर, कराने वाला नहीं हूं, सिर्फ मैं आपको कवर कराने वाला हूं स्टेट्स। तो सबसे पहला है गुरु श्री गुरु रामदास जी, पंजाब में आपने पढ़ लिया। चंडीगढ़ एयरपोर्ट का नाम बदल के क्या हो गया? भगत सिंह, ठीक है। अच्छा, उसके बाद दोस्तों इंदिरा गांधी दिल्ली में स्थित है, ठीक है। जयपुर आपका राजस्थान में स्थित है। चौधरी चरण सिंह हो गया, लाल बहादुर शास्त्री हो गया, जेवर एयरपोर्ट हो गया, कौशाम्बी, और आपका कौन सा बनने जा रहा है? अयोध्या, ठीक है। तो ये आपके कहां पर स्थित है? यूपी में, ठीक है। बिहार की बात करोगे तो जयप्रकाश नारायण हो गया दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अच्छा, वेस्ट बंगाल में सुभाष चंद्र, नेताजी सुभाष चंद्र बोस हो गया। आसाम में हो गया गो, आ, लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है। और ये जो वीर टिकैंद्रजीत है, ठीक है, ये आपका कहां पर है? मणिपुर में।
बीजू पटनायक दोस्तों कहाँ पर हो गया? उड़ीसा में। विशाखापत्तनम हो गया आंध्र प्रदेश में। छत्तीसगढ़ में याद रखिएगा दोस्तों, छत्तीसगढ़ रायपुर की बात करने जाएं तो आपको स्वामी विवेकानंद मिल जाएगा, ठीक है। और इसके बाद हम लोग बात करने जाएं दोस्तों देवी अहिल्याबाई होलकर, ठीक है, तो ये इंदौर में आपको मिल जाएगा। ग्वालियर में भी मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है, ग्वालियर में भी है। और गुजरात में दोस्तों याद रखिएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल हो गए, ठीक है दोस्तों। और डॉक्टर बी आर अंबेडकर अभी हमने पढ़ा नागपुर में मिल जाएगा। छत्रपति शिवाजी महाराज आपका महाराष्ट्र में मिल जाएगा। पुणे एयरपोर्ट तो नाम ही उसकी सिटी से है, तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई ज्यादा समझने की कोई जरूरत है। कैंपगौड़ा आपने देखा बेंगलुरु में है। राजीव गांधी आपको मिल जाएगा कहां पर? तेलंगाना में। और बाकी के तो सभी नाम से ही क्लियर हो जाएगा आपको कि ये कहां पर लोकेटेड है, ठीक है। तो ये भारत के मोस्ट इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट हैं 28 राज्यों के। यूनियन टेरिटरी के मैं बाद में कवर कराऊंगा। तो अब मैं आपको वन बाय वन इस पर क्वेश्चन पूछूंगा और आप लोगों ने सभी ने जी हाँ आंसर करते चले जाना है। और जो भी लोग नए जुड़ते चले जाएं सेशन को लाइक और शेयर भी जरूर करते चले जाएगा दोस्तों, ठीक है। पीडीएफ की टेंशन मत लीजिएगा, पीडीएफ मिल जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पर। तो लेक्चर के बाद आराम से डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के लिंक दी गई होगी, वहां से ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है कि जो बिरसा मुंडा एयरपोर्ट है भारत के किस सिटी में लोकेटेड है। अब दोस्तों आपको मालूम है कि बिरसा मुंडा जो है ये बिल्कुल आप जानते होंगे कि ये कहाँ से जुड़े हुए हैं, आपने पढ़ा होगा झारखंड। जी हाँ, बहुत अपने आप में इंपॉर्टेंट है। और आपको मालूम है कि झारखंड का जो पंद्रह नवंबर है, ठीक है, आपको मालूम है कि दो हज़ार में स्थापना हुई थी। तो हम लोग पंद्रह नवंबर को एक तो जनजातीय गौरव दिवस मनाते हैं, जनजातीय, ठीक है, गौरव दिवस मनाया जाता है, ठीक है, गौरव दिवस। और आप कह सकते हैं कि पंद्रह नवंबर को आ, क्या मनाया जाता है, बिरसा मुंडा जयंती भी होती है, ठीक है। तो पंद्रह नवंबर को बिरसा मुंडा जयंती भी मनाई जाती है। अच्छा, और साथ में जो है ये आपको मालूम है कि झारखंड का क्या है, फाउंडेशन डे है दोस्तों, ठीक है। और बिरसा मुंडा लेकिन कभी पूछा गया कि स्टेडियम कहाँ पर है, तो स्टेडियम दोस्तों अगर पूछा गया तो आपको याद रखिएगा कि ये उड़ीसा में है, ठीक है। लेकिन बिरसा मुंडा याद रखिएगा जो जयंती है और ये जो फाउंडेशन है, ये सारी चीजें जुड़ी हुई झारखंड से। अब झारखंड की कैपिटल क्या है, तो I hope कि बहुत आसान सा है, तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is Ranchi is the right answer दोस्तों, ठीक है। चलिए, बहुत सारे लोगों ने सही आंसर दिया, सभी लोग आंसर जरूर देते चले जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is option three is the right answer दोस्तों, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर हम लोग चल रहे हैं। पूछा जा रहा है दोस्तों कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये आपका कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है। अब देखिए बाबा साहेब अंबेडकर बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके जीवन के जो फेजेस ऑफ लाइफ हैं वो हमको देखने पड़ते हैं दोस्तों कि इनके फेजेस ऑफ लाइफ कौन से हैं। तो आप इनका सबसे पहले देखते हो कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ, ठीक है, तो आपने इनका जन्म पढ़ा होगा दोस्तों, ठीक है, कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में। इनकी जो दीक्षा हुई है, दीक्षांत समारोह वो आपका कहाँ पर हुआ? नागपुर में, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि ये इनका जो कार्य क्षेत्र रहा वो दिल्ली में, और इनकी लास्ट में जो मृत्यु होती है वो कहाँ पर होती है? मुंबई में दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जन्मभूमि हो गई है ना, जन्मभूमि के बाद एक आप पढ़ते हैं दीक्षा भूमि, है ना, जहां पर इन्होंने बुद्धिज्म को अपनाया और इनकी जो कार्यभूमि वो दिल्ली रही, और जो महापरिनिर्वाण इनकी मृत्यु हुई वो कहाँ पर? मुंबई में हुई दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इनके बहुत सारे जो है स्मारक वगैरह भी मिल जाएंगे। इनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो नागपुर, ठीक है, याद रखिएगा नागपुर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is option जी हाँ four is the right answer, ठीक है। अभी आपको मालूम है कि इनकी मूर्तियां वगैरह भी बनाई गई हैं बाबा साहेब अंबेडकर साहब की, तो मूर्तियां वगैरह भी जरूर पढ़ के जाइएगा। आपको मालूम होगा कि एक जी हाँ हैदराबाद में इनकी एक मूर्ति बनाई गई है और इनकी साथ ही में एक मूर्ति देश से बाहर आपकी कहाँ पर बनाई गई, यूएसए में, ठीक है। तो आउटसाइड इंडिया अगर सबसे बड़ी मूर्ति पढ़ने जाएंगे बाबा साहेब अंबेडकर की तो यूएसए में ही बनाई गई है, लगभग कुछ 19 फुट के आसपास की है दोस्तों, ठीक है। और हैदराबाद में अभी कुछ 125 से 132 फुट के आसपास की बनाई गई है। और आप सभी जानते हैं कि इनके जन्म को हम लोग इक्वालिटी डे के तौर पर ऑब्जर्व करते हैं। और ये जो है आपका हैदराबाद की मूर्ति, इसका नाम दिया गया है इक्वालिटी, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी दोस्तों, ठीक है, स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। तो आंसर बहुत क्लियर है, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर हम लोग चल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन में पूछ रहा है कि दोस्तों in which Indian city the Chhatrapati Shivaji Maharaj airport is located, ठीक है, छत्रपति शिवाजी महाराज दोस्तों, ठीक है। तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, आपने स्टेशन का भी नाम पढ़ा होगा, ठीक है। आ, स्टेशन पहले विक्टोरिया टर्मिनल वीटी हुआ करता था, फिर सीएसएमटी हो गया, ठीक है, सीएसटी हुआ, फिर सीएसटी से सीएसएमटी हो गया दोस्तों, ठीक है। तो ये आपका कहाँ पर लोकेटेड है? मुंबई में। और आप सभी जानते हैं दोस्तों कि ये आपका सेकेंड मोस्ट बिजीएस्ट, अभी आपने पढ़ा था कि आपका किस प्रकार का स्टेडियम है जी, सॉरी किस प्रकार का एयरपोर्ट है, तो इसको हम लोग सेकेंड मोस्ट क्या बोलते हैं, हाँ इसको हम लोग सेकेंड मोस्ट याद रखिएगा एयरपोर्ट के नाम से जानते हैं दोस्तों, ठीक है। सेकेंड मोस्ट एयरपोर्ट जो बिजीएस्ट एयरपोर्ट है वो कौन सा है आपका? छत्रपति शिवाजी महाराज दोस्तों, ठीक है। अगले सवाल में देखिएगा जरा क्या पूछा जा रहा है, पूछा जा रहा है कि अपार्ट फ्रॉम कोलकाता एयरपोर्ट, ठीक है, which is the other international airport operating in the West Bengal. तो वेस्ट बंगाल में दोस्तों कोलकाता एयरपोर्ट के अलावा दूसरा एयरपोर्ट कौन सा ऑपरेटेड है? दमदम हवाई अड्डा है, बागडोगरा है, काजी नजरूल है और दुर्गापुर हवाई अड्डा है। बट इसमें से जो करेक्ट आंसर है दैट इज ऑप्शन कौन सा है, D is the right answer. याद रखिएगा that is a Bagdogra, yes airport is the right answer, ठीक है। तो ये याद रखिएगा दोस्तों कि ये इस क्वेश्चन का कैसा हो जाएगा, जी हाँ ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल में चल रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा जा रहा है कि which Indian state is the Kangra airport is located. Kangra, Kangra, Kangra valley कहां पर पड़ती है, ठीक है। और अगर आपने थोड़ा बहुत इतिहास में पढ़ा होगा तो कांगड़ा किंगडम के बारे में भी पढ़ा होगा, जहां पर पर्वतीय जनजातियां शासन करती थी दोस्तों, ठीक है। एक बार जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसने हमला भी कर दिया था, आपने उसका खुरासान और काश्चिल का हमला पढ़ा होगा, ठीक है। तो काश्चिल के हमले में वो पर्वतीय क्षेत्रों पर भी हमला कर ही का हमला करता है, बुरी तरीके से उसमें फेल हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये कर्नाटका है, तमिलनाडु या तेलंगाना, ये तीनों राज्य पर्वतीय क्षेत्र नहीं है, एक ही आपके पास अब ऑप्शन बच जाता है। तो इसमें से जो राइट आंसर आप टिक करने जाएंगे याद रखिएगा, जी हाँ, that is a Himachal Pradesh is the right answer दोस्तों, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश, जी हाँ, जिसकी आप कैपिटल पढ़ते हैं शिमला, और साथ ही में दूसरी इसकी जो कैपिटल है वो कौन सी है? अभी हाल ही में क्रिकेट मैच हुआ था भाई, <clears throat> जरा बताइएगा, धर्मशाला है ना। और यहाँ के जो सीएम बनाए गए सुखविंदर सिंह सुखू साहब दोस्तों, ठीक है, सुखविंदर सिंह सुखू साहब, ठीक है। तो जो कांगड़ा एयरपोर्ट है आपका कहाँ पर लोकेटेड है? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। अगले क्वेश्चन में हम लोग चल रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जरा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि आ, श्री गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय जो हवाई अड्डा है ये आपका कहाँ पर लोकेटेड है दोस्तों, ठीक है। और ये कर्नाटक में है, तमिलनाडु में है, पंजाब में है, हिमाचल प्रदेश में, कर्नाटक में बेंगलुरु आपने पढ़ा था कैंपगौड़ा, और हिमाचल प्रदेश तो अभी आपने पढ़ लिया दोस्तों, ठीक है, कांगड़ा, ठीक है। अब इसमें एक ही ऑप्शन बचता है और वो कौन सा है? That is a Punjab दोस्तों, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is option three is the right answer, ठीक है, that is option three is the right answer. यकीन मानिए मेरा कि अगर एयरपोर्ट से जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आया तो इससे बाहर बिल्कुल नहीं आ पाएगा, ठीक है। और बाकी जो एयरपोर्ट अथॉरिटी से, सिविल एविएशन से जुड़े हुए करंट अफेयर का ऑलरेडी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो पिछली बार हम लोगों ने थोड़ा सा लेट वीडियो शुरू किए थे और मैं दो ही आपको वीडियोस कवर करा पाया था एयरपोर्ट स्पेसिफिक, तो बट उसमें भी बहुत बेनिफिशियल हुआ था, ठीक है। अभी मैं एक एब्रीवेशन वाला और इसमें लेक्चर लेकर के आ रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि अगर आपको याद हो तो डबल ए आई कॉमन कैटेगरी में तो क्वेश्चन थोड़े ज्यादा थे, मतलब थर्टी फाइव आने थे जीए के, तो उसमें एब्रीवेशन के दो दो तीन तीन दो दो क्वेश्चन पूछ ले गए डबल ए आई के, ठीक है। तो एक एब्रीवेशन का भी मैं एक सेशन लेकर के आऊंगा, स्पेशल सेशन, सो that आपका वो भी कोई मतलब संभावना हो कि ना हो कि कोई भी सवाल रह जाए। बाकी मैं आपको ऑलरेडी इसमें चीजें करा रहा हूँ, current affair, theory, static, fact, है ना, और अब एब्रीवेशन भी करा दूंगा दोस्तों, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पंतनगर एयरपोर्ट लोकेटेड है, ठीक है। कौन सा एयरपोर्ट है? पंतनगर। कर्नाटक में है, तमिलनाडु में है, उत्तराखंड में है या फिर हिमाचल प्रदेश में? तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर याद हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट कर लीजिएगा, that is option three is the right answer, that is a yes, याद रखिएगा, yes, option three is the right answer दोस्तों, ठीक है। I hope कितना सभी को क्लियर हो गया होगा। अगले सवाल में देखिएगा दोस्तों क्या पूछा जा रहा है। अगले सवाल में पूछा गया है कि which Indian state is the Safdarjung airport is located. तो ये जो सफदरजंग हवाई अड्डा है, है ना, ये भारत के किस राज्य में स्थित है? कौन सा? सफदरजंग, ठीक है, याद रखिएगा, हवाई अड्डा ये भारत के, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? दिल्ली में, तमिलनाडु में, पंतनगर में, उत्तराखंड में। इसका सही आंसर बताने का प्रयास करिएगा दोस्तों, ठीक है। तो इस क्वेश्चन की अगर मैं सही आंसर की बात करने जाऊं मेरे प्यारे मित्रों, तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? जी हाँ, that is option one is the right answer दोस्तों, ठीक है। जो सफदरजंग, आपने एक मकबरा के बारे में भी पढ़ा होगा, ठीक है, वो भी दिल्ली में स्थित है। और ये जो आपका हवाई अड्डा है ये भी कहाँ पर स्थित है दोस्तों? दिल्ली में आपका स्थित है, ठीक है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है कि इंदिरा गांधी एयरपोर्ट, अब यार इसको कौन नहीं जानता, याद रखिएगा इसको आप मतलब बहुत सारी रैंक में ये भारत में टॉप पोजीशन पर ही आता है और ये मोस्ट बिजिएस्ट भी है दोस्तों, ठीक है। और आप इसको सबसे लार्जेस्ट एयरपोर्ट भी पढ़ते हैं, ठीक है। तो भारत का जो सबसे लार्जेस्ट एयरपोर्ट है दोस्तों, ठीक है, याद रखिएगा भारत का जो सबसे लार्जेस्ट एयरपोर्ट है या बिजिएस्ट एयरपोर्ट है वो आपका कौन सा है? इंदिरा गांधी है दोस्तों, ठीक है। और ये आपका लोकेटेड है कहाँ पर? दिल्ली में, ठीक है जी हाँ। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है that is option one is the right answer, ठीक है। सो आई होप कि याद रहेगा दोस्तों, ठीक है, that is option one is the correct answer, ठीक है। अब देखो वही इंपॉर्टेंट अपडेट कि जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल आप सभी के लिए विक्ट्री बैच इस समय लाइव है और बिल्कुल इसके लिए जरूर एनरोल कर, कर लीजिएगा। कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल लास्ट में आकर के एनरोल कर रहा है कर रहा है जब बहुत सारा आपका सिलेबस निकल जा रहा है। तो देखो चीजें होती क्या है कि समझ में आती नहीं है, बहुत बर्डन होता है। तो अभी आपके पास सफिशिएंट दो महीने है, साठ दिन है, प्रॉपर तरीके से एनरोल करिए और इसकी तैयारी करिए दोस्तों, ठीक है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। पच्चीस अक्टूबर से शुरू हो चुका है, अभी इंट्रोडक्शन के लेक्चर हुए हैं दोस्तों और ई एम आई ऑप्शन भी अवेलेबल है, ठीक है। और मैंने अभी आपको बताया कि ऑलरेडी जो उम्मीद का वर्ल्ड कप है ये आपकी सेल चल रही है, तो आप इस सेल में ऑलरेडी एनरोल कर सकते हैं और कूपन कोड वगैरह भी लगा सकते हैं। और ये आपको कोर्स पड़ जाएगा नाइन मंथ का, कितने का? दो हजार सात सौ उनतीस रुपए का दोस्तों, ठीक है। और जो कूपन कोड एप्लीकेबल है that is S H I V K T, ठीक है। सो फटाफट एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि in which Indian state is the Chaudhary Charan Singh airport is located. Chaudhary Charan Singh, I hope कि आप जानते होंगे कि इनका जो डेट ऑफ बर्थ है वो तेईस दिसंबर है और तेईस दिसंबर को हम लोग फार्मर्स डे के तौर पर भी हम लोग इनको आ, जानते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये चौधरी चरण सिंह हमारे देश के पीएम भी रह चुके हैं और ये आपके बिलोंग करते थे यूपी से और ये किसानों के मसीहा बोले जाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो जरा बताइएगा कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है आप इसमें से किस ऑप्शन को टिक करने जाएंगे दोस्तों। चौधरी चरण सिंह, काफी मतलब बेसिक सा क्वेश्चन है, मुझे लगता है एक इजी इजीली आंसर हो जाएगा। यस गाइस, तो देखिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा, अगर हम लोग इसके करेक्ट आंसर की बात करने जाएं, जी हाँ दोस्तों, तो that is a yes UP. और यूपी में ये कहाँ पर मिल जाता है? लखनऊ में। तो लखनऊ दोस्तों आप सभी को मालूम है कैपिटल है यूपी की और यहाँ पर बड़ा इमामबाड़ा, छोटा इमामबाड़ा भी लोकेटेड है, है ना। और नवाबों का शहर है ये लखनऊ तो दोस्तों, है ना। और यहीं पर आपका लोकेटेड है कौन सा? चौधरी चरण सिंह एयरपोर्ट दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल देखिए हम लोग क्या देख रहे हैं, बीजू पटनायक दोस्तों, ठीक है। तो जो बीजू पटनायक हैं ये हैं आपके फादर ऑफ।
Naveen Patnaik, father of Naveen दोस्तों याद रखिएगा पटनायक, ठीक है। तो आई होप कि इतना पार्ट क्लियर होगा। तो नवीन पटनायक आप सभी जानते हैं कि इस समय सीएम है और ये कहाँ के सीएम है, उड़ीसा के दोस्तों, ठीक है। तो अब सारी चीजें बहुत क्रिस्टल और क्लियर होंगी, आंसर बहुत आसानी से हो जाना चाहिए था, ठीक है। तो दैट इज ऑप्शन कौन सा है, one is the right answer. जी हाँ, उड़ीसा। उड़ीसा जहाँ पर बिरसा मुंडा स्टेडियम भी है, कलिंगा स्टेडियम भी लोकेटेड है। अभी हाल ही में इन्होंने हॉकी वर्ल्ड कप को भी होस्ट किया था 2023 में, जिसकी विनर आपको मालूम होगा कि जर्मनी थी। और उड़ीसा में जहाँ पर चिल्का लेक भी लोकेटेड है और आपने मतलब भितरकनिका सिमलीपाल नेशनल पार्क के बारे में पढ़ा होगा, हीराकुंड डैम भी लोकेटेड है, वो भी आपने पढ़ा होगा दोस्तों, ठीक है। ये सारी चीजें आपकी उड़ीसा में ही है। और आपने पढ़ा होगा सन टेम्पल, जिसको आप कोणार्क सन टेम्पल बोलते हैं, ब्लैक पगोड़ा, लिंगराजेश्वरा टेम्पल, और साथ में आपने पढ़ा होगा एक और टेम्पल है जिसका नाम है जगन्नाथपुरी वाला, ठीक है। और डांस वगैरह आप सभी जानते होंगे, घुमरा, ठीक है, उड़िया, और फेस्टिवल वगैरह भी सब आपने पढ़े होंगे, नुआखाई, बलि यात्रा, ठीक है, ये सब आपके फेस्टिवल है, ठीक है, उड़ीसा के। अगला सवाल देखिए जरा पूछा गया लाल बहादुर शास्त्री। जी हाँ, लाल बहादुर शास्त्री जी आपको मालूम है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री रह चुके हैं और इनका एक स्लोगन भी था दर्जा जय जवान जय किसान। और इनकी दोस्तों याद रखिएगा जो डेथ है, मतलब आउटसाइड कंट्री, मतलब ये पहले ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जिनकी डेथ है देश से बाहर हुई थी, वो आपने पढ़ी होगी कि वो कहाँ पर हुई थी, अगर याद आती है तो बिल्कुल ताशकंद उज्बेकिस्तान में दोस्तों, ठीक है। तो लाल बहादुर शास्त्री जी का जो एयरपोर्ट है ये आपका लोकेटेड है कहाँ पर, आ, जी हाँ, ये समय जो शहर है ना, ये भारत का आप कह सकते हैं कि रिलीजियस कैपिटल बन रहा है धीरे धीरे, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश के आपने पढ़ी होगी कहाँ पर, वाराणसी में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में। तो आप कह सकते हो दोस्तों कि इसको इस समय कल्चरल कैपिटल घोषित कर दिया गया है, कल्चरल कैपिटल। और ये कल्चरल कैपिटल है किसकी, एससीओ की, है ना, शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की। इसको अभी हाल ही में म्यूजिक सिटी भी डिक्लेयर किया गया है और ये जो म्यूजिक सिटी डिक्लेयर की गई है किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा दोस्तों, ठीक है। और ये आने वाले समय में दोस्तों याद रखिएगा भारत की, मुझे लगता है, ठीक है, तो यूपी की तो ठीक ही ठीक है, पूरे भारत की ये रिलीजियस कैपिटल बनेगी, क्योंकि यहाँ पर जो कह सकते हैं कि जो खासतौर से जो यहाँ का तीर्थ क्षेत्र है वहां पर आप कह सकते हैं दोस्तों कि लगातार लोगों की जो श्रद्धालुओं की संख्या वो बढ़ती चली जा रही है और लाखों की संख्या में लोग यहाँ पर जाकर के हर साल विजिट कर रहे हैं, ठीक ठीक है दोस्तों। और अभी हाल ही में आपको मालूम है कि काशी विश्वनाथ जो कॉरिडोर है उसका भी निर्माण किया गया है, यहाँ पर एक एयरपोर्ट भी इनॉग्रेट किया गया है ना, इंटरनेशनल, सॉरी एयरपोर्ट तो है ही आपका पहले से ही, एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम अभी हाल ही में मोदी जी इनॉग्रेट करके आए हैं, और अटल आवासीय विद्यालय के बारे में पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन देखिए जरा क्या पूछा जा रहा है कि जो गोपीनाथ, लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये कहाँ पर लोकेटेड है। तो दोस्तों आई होप कि आप इसके बारे में पढ़ करके आए थे, आपने पढ़ा था गुवाहाटी के बारे में, है ना, गुवाहाटी के बारे में आपने पढ़ा था दोस्तों द, आ, किसके बारे में?
हम्म, गुवाहाटी के बारे में। तो ये बिल्कुल जो करेक्ट आंसर है that is Assam is the right answer, Assam, जहाँ पर आप बिहू फेस्टिवल पढ़ते हैं, सतरिया डांस पढ़ते हैं, अम्बुबाची फेयर के बारे में पढ़ते हैं, मानस काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। कैपिटल दिसपुर है, आपने इसकी कैपिटल पढ़ी होगी दोस्तों कि इसकी जो कैपिटल है वो दिसपुर है। सीएम का नाम क्या है? हेमंत विश्वा शर्मा, ठीक है। तो ये जो लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली आंदोलन, ये जो सॉरी इंटरनेशनल ये आपका है मतलब एयरपोर्ट, ये कहाँ पर है? आसाम में स्थित है दोस्तों, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। सभी लोग दोस्तों आंसर जरूर आने चाहिए, किसी भी कैंडिडेट के आंसर रुकने नहीं चाहिए। मैं देख रहा हूं कि जितने भी लोग हैं सभी लोग इस समय आंसर नहीं कर रहे हैं, तो चैट सेक्शन में सभी के आंसर आने चाहिए दोस्तों, और ये सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूछा जा रहा है दोस्तों कि भारत के <clears throat> निम्नलिखित में से किस राज्य में जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट लोकेटेड। अब दोस्तों ये याद रखिएगा, ये लार्जेस्ट एयरपोर्ट होने वाला है, जब ये आ, बन जाएगा तो ये लार्जेस्ट एयरपोर्ट होने वाला है पूरे भारत का भी आप कह सकते हैं। अभी फिलहाल याद रखिएगा दोस्तों ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, अंडर कंस्ट्रक्शन है और ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, ठीक है। और ये आपका बन रहा है कहाँ पर? नोएडा में। और ये माना जा रहा है कि ये जब कंप्लीट हो जाएगा ना तो यूपी की जीडीपी में एक ड्रास्टिक चेंज लेकर के आएगा, है ना। यूपी की जीडीपी में एक बहुत बड़ा चेंज लेकर के आएगा, यूपी में रोजगार, इन्वेस्टमेंट के भी ये दरवाजे ओपन करेगा दोस्तों, ठीक है। तो और जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का जो क्राउड है वो भी थोड़ा बहुत कम होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों आपके याद रखिएगा यूपी में, और कहाँ पर बनने जा रहा है? नोएडा में बनने जा रहा है दोस्तों, ठीक है। तो नोएडा में अंडर कंस्ट्रक्शन ये, और there is a Jewar international airport, और माना जा रहा है कि आने वाले समय में ये विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा दोस्तों, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। अगला सवाल है दोस्तों, पूछा गया है कि जो लीलाबारी एयरपोर्ट है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? आसाम में, तमिलनाडु में, उत्तर प्रदेश में या हिमाचल प्रदेश में? तो हिमाचल प्रदेश में तो आपने कांगड़ा पढ़ लिया, और आसाम में आपने पढ़ लिया दोस्तों कौन सा? लोकप्रिय गोपीनाथ बारदोली। उत्तर प्रदेश में आपने लाल बहादुर शास्त्री, चौधरी चरण सिंह जेवर और कौशाम्बी के बारे में देख लिया दोस्तों, ठीक है। इसका भी जो करेक्ट आंसर याद रखिएगा, जी हाँ, that is option second is the sorry Assam is the right answer, ठीक है। इसका भी जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is Assam, option A is the right answer दोस्तों, याद रहेगा ना सभी को, option A is the right answer. शायद इसमें कुछ पीपीटी में मिस्टेक है, मैं एक बार चेक कर लेता हूं कि पीपीटी में क्या मिस्टेक है, आखिर ये ऐड कैसे नहीं हुई, बस मुझे एक सेकंड का टाइम दे दीजिए आप, ठीक है। और तो पीपीटी में क्या मिस्टेक है इसको एक बार मैं चेक कर लेता हूं। वैसे आपको ये आ, मिल गया होगा बट कोई बात नहीं, ठीक है, नहीं भी मिला है तो कोई बात नहीं, ठीक है। नॉर्थ लखीमपुर में ये मिल जाएगा आसाम में।
कहाँ पर? नॉर्थ लखीमपुर, ठीक है, इतना जरूर देख करके जाइएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, देखिएगा जरा, पूछा जा रहा है कि ये जो है दीमापुर एयरपोर्ट, तो इसका तो आंसर ही दे दिया भाई, है ना, इसमें बताने की बात ही क्या है, तो इसका तो आंसर ही दे दिया है ना, दीमापुर एयरपोर्ट। तो दीमापुर एयरपोर्ट तो आई होप कि आप सभी जानते ही जानते हैं। हम लोग बात कर रहे हैं नागालैंड की, ठीक है, तो ये डेफिनेटली एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है नागालैंड, जिसका आपने फेस्टिवल वगैरह पढ़ा होगा, इसका जो फेस्टिवल है वो कौन सा है, हॉर्नबिल, है ना, तो वहीं पर आपका ये आपका एयरपोर्ट लोकेटेड है, ठीक है। In which Indian state is the Maharana Pratap airport is located? तो भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में महाराणा प्रताप एयरपोर्ट आपका लोकेटेड है? आसाम है, ठीक है, नागालैंड है, राज, राजस्थान है या फिर हिमाचल प्रदेश है दोस्तों, ठीक है। तो महाराणा प्रताप कहाँ से बिलोंग करते हैं, ठीक है, तो एक ही बिल्कुल वीरों की भूमि है, और ये आपकी कौन सी है, that is Rajasthan is the right answer, ठीक है, जहां पर आपका Rawat Bhata nuclear power plant भी लोकेटेड है, ठीक है, so that is option three is the right answer दोस्तों, ठीक है, option three is the right answer, ठीक है। अगला सवाल है, पूछा जा रहा है जो भावनगर एयरपोर्ट है दोस्तों, भावनगर की बात हो रही है, <laughs> भारत के किस राज्य में है, आसाम में, नागालैंड में, राजस्थान में या गुजरात में? अब यार भावनगर हो गया, कांडला हो गया, ठीक है, ये सभी सरदार हो गया, ठीक है, सरदार यस वल्लभ भाई पटेल है ना, तो ये सब आपके एक ही राज्य में मिलेंगे। और जी हाँ, ये राज्य कौन सा है, that is Gujarat is the right answer, ठीक है, yes option four is the correct answer, ठीक है। अगला सवाल देखिए, सरदार वल्लभ भाई पटेल <laughs> अब इसमें शायद मुझे नहीं लगता कि कुछ पूछने लायक जैसा है, सब कुछ बहुत ही क्लियर है, ठीक है। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात हो रही है, और ये जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है जी हाँ लोकेटेड है कहाँ पर, आपके अहमदाबाद में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is option three is the right answer, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, ठीक है, इजीली आई होप कि सभी ने आ, कर दिया होगा दोस्तों, ठीक है, यस अहमदाबाद, ठीक है। अगला सवाल देख लेंगे हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। पूछा जा रहा है कि in which Indian city is the Devi Ahilyabai Holkar airport is located. तो देवी जो अहिल्याबाई होलकर एयरपोर्ट है ये आपका निम्नलिखित में से कहाँ पर लोकेटेड है? आ, ये बेंगलोर में है, मुंबई में है, अहमदाबाद में, इंदौर में। और इस क्वेश्चन का हम लोग जो करेक्ट आंसर टिक करने जाएंगे, याद रखिएगा ये आपका कहाँ पर है, इंदौर में। जी हाँ दोस्तों, इंदौर आपने पढ़ा होगा कि ये आपके स्मार्ट सिटीज़ में भी इस समय आपका सबसे टॉप पोजीशन पर चल रहा है ये। और दूसरा आपने पढ़ा होगा कि जब हम लोग बात करते हैं क्लीनलीनेस, स्वच्छता के बारे में, तो सिक्स्थ टाइम आपका ये टॉप आया हुआ है, है ना। और क्लीन एयर, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में भी ये आपका सबसे टॉप पोजीशन पर है। और यस, मिनी मुंबई बोला जाता है इसको मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश का इंडस्ट्रियल सिटी है ये इंदौर, बहुत ही प्यारा शहर, ठीक है, ऑप्शन फोर। अगला सवाल देखिएगा दोस्तों, पूछ रहा है कि in which Indian city is the Jayaprakash Narayan international airport is located, ठीक है। जननायक हम लोग बोलते थे ना, जननायक जयप्रकाश नारायण दोस्तों, ठीक है, जिन्होंने सर्वोदय आंदोलन की शुरुआत की थी, जननायक, है ना। जननायक नहीं है एक्चुअली में, इनको लोकनायक।
हम्म, शायद मैं गलती कर रहा हूं क्या, लोकनायक जयप्रकाश नारायण, ठीक है। तो दोस्तों ये आपके बिहार से बिलोंग करते थे और डेफिनेटली इनका जो एयरपोर्ट है वो आपके कहाँ पर मिल जाएगा, ये आपके बिहार में ही मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा that is option second is the right answer, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, पूछा जा, पूछा जा रहा है भारत के किस शहर में जुहू एयरपोर्ट लोकेटेड है? जुहू, तो भाई साहब जुहू चौपाटी कहाँ पर पड़ती है? जुहू चौपाटी कोस्टल एरिया बहुत प्रसिद्ध है जुहू चौपाटी। और ये जो जुहू एयरपोर्ट आपको मिलेगा ये कहाँ पर मिलेगा? मुंबई में। That is option four is the right answer, ठीक है, option four is the right answer. अगला सवाल है, in which Indian city is the Swami Vivekananda airport is located? तो जो स्वामी विवेकानंदा एयरपोर्ट है वो भारत के किस राज्य में लोकेटेड है, मतलब किस सिटी में लोकेटेड है? अभी आपने पढ़ा था कि ये आपके लोकेटेड है कहाँ पर, छत्तीसगढ़ में, ठीक है। अभी आप पढ़ के आए थे ना छत्तीसगढ़, जिसकी स्थापना एक नवंबर दो हज़ार में हुई मध्य प्रदेश से। तो पटना में तो अभी आपने पढ़ा है ना, जयप्रकाश नारायण है, अहमदाबाद, दूसरा आपने देखा था मुंबई में जुहू और छत्रपति शिवाजी महाराज देख लिया। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जी हाँ, that is option yes one is the right answer, ठीक है, Raipur is the correct answer, ठीक है, जो छत्तीसगढ़ की कैपिटल भी है। पूछा जा रहा है कि in which Indian city is the Rajiv Gandhi international airport located? तो राजीव गांधी तो ऑलरेडी पढ़ा है कि भारत के, है ना, इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स में से एक है आपका। और राजीव गांधी आप स्टेडियम की बात करने जाएं या फिर राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करने जाएं, ये सब आपके कहाँ पर लोकेटेड है? हैदराबाद में। तो हैदराबाद वैसे भी अभी इस समय न्यूज़ में है, इनके नाम का याद रखिएगा, आपका क्या भी है, स्टेडियम भी है, और जहाँ पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम का भी बहुत बड़े लेवल पर स्वागत किया गया था और बहुत खुश थे वो, है ना, बाद में लेकिन बहुत सारे मैच हार गए तो खुशियाँ उनकी थोड़ी सी धूमिल हो गई हैं। अब हैदराबाद में आपने और एक और मोन्यूमेंट पढ़ा होगा, चार मीनार, जो कई बार पूछा जाता है, और यहाँ पर याद रखिएगा दो आपकी मूर्तियाँ भी लोकेटेड हैं, ठीक है। अभी हाल ही में दो मूर्तियाँ बनाई गई हैं, एक डॉक्टर अंबेडकर की मूर्ति बनाई गई है दोस्तों, ठीक है, और एक आपकी मूर्ति बनाई गई है रामानुजाचार्य की, ठीक है। तो रामानुजाचार्य, जी हाँ, रामानुजाचार्य, तो इनकी मूर्ति को स्टैचू ऑफ क्या बोला गया है, वननेस और रामानुजाचार्य, और ये है आपकी अंबेडकर जी की स्टैचू ऑफ इक्वालिटी, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, पूछा जा रहा है दोस्तों कि ये जो बेगमपेट आपके एयरपोर्ट है ये भारत के किस शहर में लोकेटेड है? हैदराबाद में, पटना में, अहमदाबाद में या मुंबई में, ठीक है। बताइए सभी लोग जल्दी जल्दी कि जी हाँ इसका सही आंसर क्या होगा। और ये आपका लोकेटेड है कहाँ पर, that is a yes option one is the right answer, Hyderabad, ठीक है, जिसके बारे में अभी हमने सारी पूरी की पूरी डिटेल पढ़ी हुई है, ठीक है। अगला सवाल पूछ रहा जा रहा है कि in which Indian city is the Kempegowda international airport is located? तो शायद जब मैं आपको मैप करा कवर करा रहा था तब मैंने आपको ये ऑलरेडी कवर कराया था दोस्तों, ठीक है। तो कैंपगौड़ा भारत के बिजिएस्ट एयरपोर्ट टॉप फाइव में से एक, और ये आपका कहाँ पर लोकेटेड? बेंगलुरु, जी हाँ, जिसको आप साइंस सिटी बोलते हो, इसरो का हेडक्वार्टर है, आईआईएससी जो इंस्टीट्यूट है वो भी यहीं पर लोकेटेड है, और मैक्सिमम जो स्टार्टअप हैं आपके यहीं पर स्टार्ट होते हैं बेंगलुरु में। और बेंगलुरु जिसको आप सिलिकॉन वैली बोलते हो, ठीक है, IT hub के तौर पर जाना जाता है। In which Indian city is the Salem airport is located? जी हाँ, ये इंपॉर्टेंट है। तो हैदराबाद में, बेंगलुरु में, अहमदाबाद में या फिर तमिलनाडु में, और <laughs> आंसर बहुत क्लियर ही है, yes that is a Tamil Nadu is the right answer, ठीक है, that is option four is the correct answer, ठीक है। अगला सवाल, भगत सिंह एयरपोर्ट कहाँ पर लोग। अब देखो यार, मैंने मतलब इस तरीके से अगर मैं एयरपोर्ट पूछता आपसे यार तिरुवनंतपुरम कहाँ पर है, कोची कहाँ पर है, है ना, तो इस तरीके से तो आपसे पूछे नहीं जा सकते ना, जयपुर एयरपोर्ट कहाँ पर है। तो जब सिटी का नाम ही इंक्लूडेड है तो फिर उसका एयरपोर्ट का पूछने का मतलब क्या हुआ, फिर तो आप आसानी से आंसर कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन है मैं आपको होमवर्क के तौर पर रखता हूँ, ठीक है। ये अभी हाल ही में आ, याद रखिएगा ये रिनेम हुआ है एक्चुअली में, तो मैं चाहता हूँ कि इसका जो आंसर है आप बिल्कुल वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर करते हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलिए, ये थे आपके सभी जितने भी हमारे 28 राज्य हैं इन सभी के इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और बाकी दोस्तों इसका जो पीडीएफ है वो मिल जाएगा आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर। तो जो भी लोग कनेक्टेड नहीं है सभी से रिक्वेस्ट है कि बिल्कुल जी हाँ इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो सारे आपको जो भी मेरे पीडीएफ होंगे, अपडेट्स होंगे, वो सब आपको यहाँ पर मिलते रहेंगे दोस्तों, ठीक है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मिल जाएगी। बाकी बिल्कुल अपनी प्रॉपर तरीके से प्रिपरेशन के लिए थ्योरी और मतलब जो भी प्रैक्टिस क्वेश्चन हैं उन सभी के लिए आप इस बैच के साथ जरूर ज्वाइन करें। और ये आपका जो विक्ट्री बैच इस समय लाइव है, और बिल्कुल तीस तारीख से यानी कि मंडे से इसमें मेरी भी लेक्चर शुरू होने वाले हैं, तो जीए का पार्ट इसमें मैं ही कवर कराने वाला हूँ। बेहतरीन तरीके से जुड़िए, सारी चीज़ें बेहतर होंगी। और अभी आपके पास बेहतरीन डिस्काउंट ऑफर भी है, उम्मीद का वर्ल्ड कप सेल चल रहा है, बिल्कुल आप भी इनरोल कर लीजिएगा, इसका सेल का फायदा उठा लीजिए। और बिल्कुल मात्र दो हज़ार सात सौ बहत्तर में छः महीने का ये वो मिल रहा है कोर्स, और जब तक तो आपका छः महीने में एक और वैकेंसी आ जाएगी, है ना, तो ऐसा नहीं है, डरिए मत, ये सब्सक्रिप्शन बहुत बेनिफिशियल होगा दोस्तों, ठीक है। तो इनरोल करने का जो प्रोसेस है that is very simple, आप कैसे इनरोल कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आप क्या कर रहे होंगे कि आप सभी स्क्रीन पर इस समय ये सेशन जो देख रहे हैं, ठीक है, तो सबसे पहले तो दोस्तों यस, जितने भी लोग सेशन को देख रहे हैं ना, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, तो सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको क्या करना है दोस्तों, इस सेशन को यार लाइक कर देना है ना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब भी कर लेना है ना, तो दैट आपको तभी तो ये सब वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। फिर ये इसमें जाना है सोमोर वाले ऑप्शन में, है ना, और यहाँ पर आपको नीचे से थर्ड नंबर पर देखो मेरा टेलीग्राम दिया है ना, ज्वाइन कर लीजिएगा बिल्कुल, है ना। और यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ये join double A I J A T C super coaching, तो ज्वाइन कर लीजिएगा।
और आप देखिए यहाँ पर टेक्निकल, नॉन टेक्निकल, मतलब प्रॉपर तरीके से सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे। ईएमआई का ऑप्शंस मैंने आपको बता दिया है कि जी हाँ है, और करंट अफेयर, साइंस, सब कुछ इंक्लूडेड है, ठीक है। क्वांट और रीजनिंग, इंग्लिश, हर एक सब्जेक्ट आपको मिलेगा। सभी कोर्स के फाउंडेशन बिल्कुल आपको लेक्चर्स मिल जाएंगे और प्रॉपर मॉक टेस्ट मिलेंगे। और अगर आप देखने भी जाएँ ना तो अभी तक लगभग कितने एट्टी टू थाउजेंड स्टूडेंट, जी हाँ आप ये देख पा रहे होंगे फिगर, तो ये वो लोग हैं जिन्होंने ऑलरेडी एनरोल कर लिया है और ये टेक्स्ट बुक के साथ तैयारी कर रहे हैं। तो आप भी देरी ना करें, कंपटीशन बहुत हाई है वैसे भी इस एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के सेक्टर में बहुत सारे लोग इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं क्योंकि सैलरी भी अच्छी है, बहुत ही प्रोफेशनल और सेटिस्फैक्ट्री जॉब है दोस्तों, ठीक है। तो कूपन कोड कैसे लगाना है आप मेरे साथ देख लीजिएगा। कूपन कोड है आपका S H I V K T, और जैसे ही आप इसको अप्लाई कर देंगे, yes you will get the discount, ठीक है। तो डिस्काउंट मिल जाएगा दोस्तों ऑटोमेटिकली, बेहतरीन फायदा उठाइए और इनरोल कर लीजिए दोस्तों कोर्स को, ठीक है। तो ये है आपका कोर्स और इसको बेहतरीन तरीके से इनरोल करिए और आप देख रहे होंगे प्राइसेस ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलिए guys, thank you so much. उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। बिल्कुल इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि ये सेशन कैसा लगा। और अगर आपको लगता है और भी किसी टॉपिक पर मैं आपके लिए इसी प्रकार के वीडियोज बनाऊं तो फिर वो भी मुझे बता दीजिएगा, डेफिनेटली मैं आपके लिए वीडियोज लेकर के आऊंगा, ठीक है। So thank you so much and yes once again जय हिंद एवरीवन।